अभिनंदन, आभार और बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों ज्योतिष विज्ञान के इस ऐतिहासिक चैनल पर, और मैं हूं आप सबका एस्ट्रो दोस्त RUPEN R. Shah. आज सच में देरी, देरी हो गई, दो से तीन बजे के बीच में आपके लिए MKSA आ जाता है, लेकिन कुछ पारिवारिक फंक्शन के कारण आज थोड़ा सा देरी हो गया। चौबीस घंटों का एक प्रयोग, नियमितता और धैर्य के साथ इन सेगमेंट के प्रयोगों के साथ जुड़े रहिए। लॉन्गर टर्म में आपके जीवन में बहुत सारी पॉजिटिविटी लाने में हम एक छोटा सा निमित्त बनेंगे। दिनांक तीन जून दो हज़ार चौबीस सोमवार का दिन मास्टर की कब करनी है? सुबह स्नान करते वक्त क्या करना है? एक कटोरी में थोड़ा सा दूध ले लीजिए, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल लीजिए, मिक्स करके अच्छा सा मिक्सचर बना लीजिए। पूरे बदन को गीला करके बालों के अलावा उस मिक्सचर को पूरे शरीर पे थोड़ा थोड़ा सा लगा के रगड़ रगड़ के स्नान कीजिए। हल्दी पाउडर और दूध दोनों स्किन के लिए अच्छे होते हैं। छोटा सा प्राकृतिक प्रयोग, उसके बाद चाहे तो आप साबुन से स्नान कर सकते हैं। अब सुवर्ण अक्षर, छोटा सा प्लेन पेपर लेना है, स्क्वायर चौकोर, उसके ऊपर जो अक्षर हम बताएंगे वो आपको हिंदी में लाल पेन से लिखना है। चौबीस घंटों के लिए उस पर्ची को अपने पास रखिए। दूसरे दिन जब नया सुवर्ण अक्षर आप लिखेंगे तो पुरानी वाली पर्ची को बीच में से दो भाग में फाड़ दीजिए। घर के बाहर किसी भी पेड़ या पौधे के नीचे रख दीजिए। पेड़ पौधा नहीं है तो कहीं पे साइड पे रखिएगा, किसी का पैर वगैरह ना पड़े। कागज़ को डस्टबिन में मत डालिए और जलाइएगा मत। सब कुछ पॉसिबल नहीं है तो लास्ट ऑप्शन में अपने उल्टे हाथ की हथेली के सेंटर में लिखिए। राइट ही है तो लेफ्ट हैंड की हथेली के सेंटर में, लेफ्ट ही है तो राइट हैंड की हथेली के सेंटर में। अक्षर भी एक विज्ञान होता है। मास्टर की और सुवर्ण अक्षर इकट्ठे ज़्यादा प्रभावी होते हैं, दोनों को कीजिए। कल का सुवर्ण अक्षर लिखेंगे वो है डमरू वाला ड। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है। अब ब्लास्टिंग बर्थडे एंड एनिवर्सरी, किसी भी वर्ष में तीन जून आपका जन्मदिन है या फिर आपकी मैरिज एनिवर्सरी है, प्रयोग एक पॉजिटिविटी पूरे वर्ष के लिए। बर्थडे है तो खुद करना है, मैरिज एनिवर्सरी है दोनों करें तो ज़्यादा अच्छा है। ये जो हल्दी पाउडर और दूध मिक्स करके मिक्सचर बना के स्नान करने का प्रयोग बताया, इस प्राकृतिक प्रयोग को आने वाले एक वर्ष के लिए अपने नित्य क्रम का हिस्सा बना लीजिए। अगली बर्थडे या एनिवर्सरी पे आपके कमेंट्स पढ़ने के लिए हम उत्सुक रहेंगे। RUPEN R. Shah नाम के इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ वाला बेल आइकॉन दबा दीजिए और उसके बाद तीन ऑप्शंस आएंगे, ऑल के ऊपर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। जय हिंद।